हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम लोग फिर से कुछ MCQs discuss करेंगे जो कि Russian Revolution से संबंधित हैं। तो let's get started with the first question. और ये क्वेश्चन है the leader of the Bolshevik party, Bolshevik party के लीडर कौन थे? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि the leader of the Bolshevik party was Lenin. तो Lenin is the right answer which is the option B. Now the second question is Tsarist power in Russia collapsed in the year 1905, 1916, 1917, 1920. तो ये इसका आंसर होगा 1917। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ज़ारिस्ट पावर मतलब वहाँ पे ज़ार निकोलस जो है वो राज करता था। वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ, चूँकि रशिया के लोग जो है वो वर्ल्ड वॉर में नहीं चाहते थे कि रशिया भाग ले, उसके बावजूद इन्होंने भाग लिया। उसके बाद रशिया की जो हालत है वो काफ़ी ख़राब हो गई, इकोनॉमी की हालत ख़राब हुई, तो ही बिकेम वेरी अनपॉपुलर। और उसके बाद जो है उसकी जो पावर है that got collapsed. Tsarina Alexandra was of the German origin. जो ज़ारीना अलेक्जेंड्रा थी ये वहाँ की क्वीन थी और ये जर्मन ओरिजिन की थी। और ये भी एक कारण था कि ज़ार से लोग नाराज़ थे, because the Russians hated the Germans. Russian लोग जर्मन्स को नहीं चाहते थे। अब हम लोग चौथे क्वेश्चन पे आते हैं जो कि कहता है कि who were the Jadidist, Jadidist कौन थे? तो Jadidist were the dash within the Russian empire. तो ये जो चार ऑप्शन है आपके पास, Muslim reformers, Muslim educationist, Parsi reformers और जर्मन रेफ्यूजीज। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो मुस्लिम रिफॉर्मर्स। अब देखिए जो ऐसे आजकल के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें इसी MCQ से कई क्वेश्चन हो सकते हैं। जैसे आपको नंबर एक तो ये अगर सीधा MCQ आए तो आप MCQ भी कर सकते हैं। अब अगर इस तरह से सीधे आपको फिल इन the blanks आता है वो भी आप इससे सीधे, जैसे Jadidist were the dash of the within the ये, तो आप जो है इसी से फिल इन the blanks आप याद कर सकते हैं। तो अगर आपको ये पूरी तरीके से फिर ट्रू फॉल्स भी आप इससे कर सकते हैं। इसके अलावा जो वेरी शॉर्ट और शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस हैं, अगर ऑल the above या दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन राइट हैं जिसमें ए और बी टाइप का लिखा रहेगा जो कि आगे आएगा भी इस टाइप के, तो उसमें आपको दो या तीन पॉइंट रिमेंबर होंगे। तो आप जैसे आंसर जब लिखेंगे तो मान लीजिए कि तीन पॉइंट का, तीन नंबर का क्वेश्चन होता है तो तीन पॉइंट इसमें लिखने रहते हैं सीबीएसई बोर्ड के हिसाब से, जो नया पैटर्न आया है, जो नया रूल आया है। तो you can very very easily get the three points, जो आपको तीन पॉइंट चाहिए उसको आप इससे जो है आपके दिमाग में बैठा रहेगा। ऑल ऑफ the above अगर कोई ऑप्शन है तो उसमें तीनों पॉइंट जो है उसको आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे एक आध लाइन में, और तो आपको जो तीन नंबर है वो मिल जाएंगे। प्लस शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में तो बहुत वो है। इसके अलावा वेरी शॉर्ट आंसर जो टाइप का क्वेश्चन होता है, जो एक नंबर का क्वेश्चन होता है, वो इसमें आपकी सहायता करेगा। तो, तो ये जो MCQ है ये सिर्फ एक पर्पज़ नहीं सॉल्व कर रहे हैं, ये आपका कई पर्पज़ सॉल्व कर रहे हैं। तो इसी के साथ अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है। इसमें the main occupation of the people of Russia in the beginning of the twentieth century was, कौन सा मेन ऑक्यूपेशन था रशिया के लोगों का? तो पहला मैन्युफैक्चरिंग, दूसरा पोल्ट्री फार्मिंग, तीसरा फिशिंग, चौथा एग्रीकल्चर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि रशिया एकमात्र कंट्री थी यूरोप की जो कि सबसे ज़्यादा पिछड़ी थी इंडस्ट्री में, और वहाँ के लोगों का मेन क्या था ऑक्यूपेशन, वो था एग्रीकल्चर। इसके अलावा a labour party in Britain was formed by the socialist and, तो एक लेबर पार्टी फाउंड की गई थी, तो उसके अलावा किससे किससे को एक सोशलिस्ट उसमें ग्रुप था, तो दूसरा ग्रुप उसके अलावा कौन था? जैसे देखिए इसमें फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ सकता है सोशलिस्ट एंड डैश, तो डैश में ट्रेड यूनियनिस्ट आएगा जो कि इसमें MCQ में भी करेक्ट आंसर है। The Central Powers during the First World War included countries like Germany, Turkey and, तो जिन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में अमेरिका, या इंग्लैंड, फ्रांस, इनके विरुद्ध जो तीन देश लड़े, उन तीन देशों में कौन-कौन थे? तो दो कंट्रीज दी हुई हैं, तीसरा, तो अब इससे क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि कौन-कौन से तीन थे, तो आप सीधा वेरी शॉर्ट में जो जर्मनी, टर्की और तीसरी कंट्री कौन थी, ऑस्ट्रिया, तो आप सीधे सीधे ये नाम भी लिख सकते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ सकता है। मान लीजिए उसमें ये लिख दे जर्मनी, टर्की एंड ब्रिटेन, तो वो ट्रू फॉल्स में भी आ सकता है, तो आप लिख दीजिए फॉल्स, क्योंकि तीसरी कंट्री तो ऑस्ट्रिया थी। तो आप इस तरीके से देखिए कि किस तरीके से क्वेश्चन कई तरीके के पूछे जा सकते हैं। अब अगला हम लोग क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ। तो the name associated with April thesis, बहुत ही फेमस अप्रैल थीसिस थी और इसके साथ किसका नेम एसोसिएटेड था, व्लादिमीर लेनिन का। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर नाइन। लेनिन जो है वो पूरे रशियन हिस्ट्री में very important, he is very very important. The successor of Lenin was, Lenin के बाद उनके जो बाद उनके जगह पे बैठे हैं that was Stalin. Stalin ने उनकी जगह सत्ता संभाली। Now what was बुदियोनवोका, तो बुडिनवोका जो है वो क्या था? ये जो है सोवियत यूनियन में जो ये प्रोटेस्टर्स थे, जो कम्युनिस्ट प्रोटेस्टर्स थे, ये एक तरीके का कोट पहनते थे, तो that was known as बुदियोनका।
ये भी देखिए fill in the blanks true and false में भी आ सकता है। तो उसके बाद आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 में, which among the following groups were against any kind of political और सोशल चेंज। कौन, ये तो बहुत ही आसानी से बताया जा सकता है कि कंजर्वेटिव्स, मतलब कौन सी विचारधारा कोई चेंज नहीं चाहती है, कोई भी चेंज कौन सी विचारधारा नहीं चाहेगी जो कि डोमिनेट करती हो। तो नेशनलिस्ट हो, लिबरल हो या रेडिकल हो, ये चेंज चाहते ही चाहते हैं। एक ही विचारधारा है जो कभी भी कहीं पे भी, चाहे वो रशिया में हो चाहे वो इंडिया में हो, वो चेंज नहीं चाहेगी। और वो कौन सी विचारधारा है? That is conservative. इसके अलावा who conspired in Italy to bring about a revolution, किसने जो है इटली में षड्यंत्र किया एक रेवोल्यूशन ले आने का, and that was Giuseppe Mazzini. Mazzini was also involve in World War 2। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एंड 13 में, which was the experiment are correct about Europe after the French Revolution. अब देखिए जो ये मैं ऑल ऑफ द अबव की बात कर रहा था इसके पहले, कुछ देर पहले, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब इसमें आपके पास चार ऑप्शन है, हो सकता है चारों सही हो या हो सकता है कोई नहीं सही हो। तो suddenly it seemed possible to change the aristocratic society of the eighteenth century. However, not everyone wanted a complete transformation of society. Some wanted gradual shift, some others wanted complete change of society. देखिए इसमें तीनों ऑप्शंस राइट हैं। क्यों? क्योंकि फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद जो है कई सत्ताओं को पलट दिया गया, तो लोगों को ये लगने लगा कि अब जो ये जो किंग हैं जिनको अपने आप को भगवान का रूप कर वो देते हैं दर्जा, ऐसा कुछ है नहीं। तो ये पहला ये चीज़ था। दूसरा, आम जनता जो है वो पूरी तरह से सोसाइटी को नहीं चेंज करना चाहती थी, ये भी तय था उनमें से। लेकिन हालांकि कुछ वर्ग था जो कि कंप्लीट चेंज भी चाहता था, लेकिन मैक्सिमम जो जनता है वो ग्रेजुअली चेंज चाहती थी। चेंज कोई भी जो है वो एब्रप्टली ना हो, ग्रेजुअली हो। तो इसलिए सभी ऑप्शंस राइट हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ये होगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन नंबर 14 पे आते हैं। देखिए, what kind of developments took place as a result of new political trends in Europe. अब इसमें फिर से देखिए ऑल ऑफ द अबव है कि इसमें इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी आया, नए शहर भी आए, रेलवे भी एक्सपेंड हुई। तो मतलब आप देखते रहिए कि कितना पॉलिटिकल ट्रेंड्स की वजह से कई चीज़ें हो रही हैं। अब है अगला question, which of the following factors made autocracy unpopular in Russia. तो इसके दो एग्जाम्पल हैं, जैसे देखिए मैंने बोला the poor advisers like Mark monk Rasputin, ये एक और एक ये, ये दोनों ही थे। तो इसका जो आंसर होगा वो है बोथ ए एंड बी। इसके बाद how can you say that the liberals were not democrats, कैसे आप ये कह सकते हैं कि लिबरल्स जो थे वो डेमोक्रेट नहीं थे।
They did not believe in adult universal adult franchise. They felt that only men of property should have a right to vote, women should have not right to vote, और all of the above. Democracy का जो सबसे पहला सिद्धांत है वो क्या है? ये सारी जो चीज़ें हैं ये डेमोक्रेसी में अलाउड होती हैं। ऑल ऑफ द अबव इसका आंसर होगा। डेमोक्रेसी में यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज होती है। इसके अलावा वुमेन्स को वोट करने का अधिकार होता है। इसके अलावा प्रॉपर्टी नहीं देखी जाती है, चाहे आपके पास प्रॉपर्टी है या प्रॉपर्टी नहीं है, आप अगर एक एज सीमा से ऊपर हैं तो आप वोट कर सकते हैं। तो इसलिए तीनों आंसर सही होंगे। अब इसके बाद आता है ये क्वेश्चन कि सोशलिस्ट जो है वो took over the government in Russia through the October Revolution 1917, November Revolution 1918, December Revolution in 1919 और फरवरी रेवोल्यूशन इन 1920। अब आपके पास ये चार ऑप्शन है। तो फ्रेंड्स इसका होगा कि जो socialist took over the government in Russia, मतलब उन्होंने किस रेवोल्यूशन को के तहत या किस रेवोल्यूशन को करके गद्दी जो है वहाँ की हत्याई। इसका बहुत ही आसान आंसर है जो कि आप लोगों ने पढ़ा भी है चैप्टर के दौरान, that is October revolution 1917। Question 18 में क्या है, क्या पूछ रहा है? At the beginning of the twentieth century the majority of Russian peoples worked in the, ये पहले भी एक बार पूछा जा चुका है, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि एक ही बार में दो क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं, तो आप लोगों को इंतज़ार करना चाहिए। तो ये एग्रीकल्चरल सेक्टर है, बस उसमें देखिए ऑप्शन हो सकता है दूसरा था। एक ही क्वेश्चन को दो या तीन तरीके से भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि एक क्वेश्चन एक ही बार पूछा जाए। तो just be very very patient. Now the commune of farmers was known as, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आता है, इसको बहुत ही कायदे से याद कर लीजिएगा। The commune of farmers was known as, और इसका करेक्ट आंसर होगा मीर। अब इसके अलावा है which of the following statement is correct. By 1916 railway lines in Russia began to break down, there were labour shortages and small workshops producer essential were shut down. मतलब जो लेबर की शॉर्टेज हो गई और जो एसेंशियल गुड्स प्रोड्यूस करती थी जो वर्कशॉप वो भी बंद हो गई, और large supplies of grain were sent to feed the army, क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन की वजह से, इस वजह से ये जो तीनों ऑप्शन है ये सही है। इस वजह से इसका आंसर क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव होगा। तो देखिए आपको तीन पॉइंट भी मिल गए आपको तीन नंबर के क्वेश्चन के लिए, तो ये आप इसको बड़े आराम से कंप्लीट करते हो। मतलब आप देखिए ये MCQs आपको कितनी मदद कर रहे हैं। Now we come to question number 21, where it is written या asked on 27 February 1917 soldiers and striking workers gathered to form a council? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है ये, and that is Petrograd Soviet. ये जो सोल्जर्स स्ट्राइकिंग वर्कर्स थे, इन्होंने एक काउंसिल बनाई जिसका नाम था पेट्रोग्राद सोवियत। आप लोग याद रखिएगा इसको। इसके अलावा which of these demands are known as so Lenin's April thesis. देखिए फिर से पिछली बार जो एक क्वेश्चन था शुरुआत में ही हम लोग ने डिस्कस किया था कि April thesis was given by. अब यहाँ पे है कि which of these demands were referred to as Lenin's April thesis, मतलब इसमें कौन कौन सी डिमांड थी। और इसमें देखिए एक और आपको तीन नंबर वाला भी क्वेश्चन का आपको मिल सकता है, या दो नंबर में भी आ सकता है, या एक नंबर में भी आ सकता है। तो इसमें तीनों आपके जो डिमांड है वो सही होंगी। वर्ल्ड वॉर वन भी उन्होंने डिमांड किया था कि एंड हो जाए, land should be transfer to the peasants, bank should be nationalise, तो आंसर हो गया ऑल ऑफ द अबव। तो ये आप देखिए कि कई चीज़ें इससे आंसर हो जा रही हैं। Now let's come to the question number 23. Who led the Bolshevik group in Russia during the Russian Revolution? That is very very easy, and that is Vladimir Lenin. Lenin जो कि वहाँ के सेंट्रल फिगर थे हर रेवोल्यूशन के, Russian Revolution के, ये आप लोग जान लीजिए। और बोल्शेविक पार्टी उनके द्वारा बनाई गई पार्टी थी। In the World War One which started in 1914, Russia fought against. तो रशिया किसके किसके अगेंस्ट लड़ा था? अब रशिया जो है ब्रिटेन और फ्रांस के साथ लड़ा था, अगेंस्ट नहीं लड़ा था, ये याद कीजिए। तो कौन है आंसर इसका? जर्मनी और ऑस्ट्रिया। तो इसमें ऑल ऑफ द अबव से कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि रशिया जर्मनी के और ऑस्ट्रिया के विरुद्ध लड़ा था। इसके साथ एक और देश था, था और वो कौन सा देश था? वो था टर्की। तो बाकी ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका और रशिया, ये चारों एक साथ थे। तो फ्रेंड्स, आज के MCQs में हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे। इस एपिसोड को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, and we will meet soon in the next episode, और वो भी एक MCQ का ही होगा। Please do stay tuned. Thank you for watching today's episode.